नमस्कार, मैं हूं पूजा चौधरी और आप देख रहे हैं HM News. जिस पल का इंतजार देश को बरसों से था, वो पल अब आ चुका है। राफेल की प्रतीक्षा खत्म हो चुकी है। आज से वायुसेना को राफेल की प्रचंड शक्ति मिल सकती है। दोपहर करीब सवा दो बजे ये लड़ाकू विमान अंबाला पहुंच चुके थे। फ्रांस से 7000 किलोमीटर की दूरी तय करके पांच राफेल आज दोपहर करीब तीन बजकर पंद्रह मिनट पर अंबाला एयरबेस पर उतरे। राफेल ने कुछ देर तक अंबाला के आसमान पर गरजते हुए उड़ान भरी और फिर एयरबेस पर स्मूथ लैंडिंग की। पांचों राफेल एक ही एयर स्ट्रिप पर एक के बाद एक उतरे। आपको बता दें कि राफेल की अगवानी वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria समेत वेस्टर्न एयर कमांड के कई अधिकारियों ने की। अंबाला एयरबेस पर सत्रहवीं गोल्डन एरो स्क्वाड्रन राफेल की पहली स्क्वाड्रन होगी। 22 साल बाद भारत को पांच नए फाइटर प्लेन मिले हैं। इससे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत को रूस से सुखोई मिले थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राफेल की लैंडिंग के तुरंत बाद ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, चिड़िया अंबाला में सुरक्षित उतर गई। भारत की सरजमी पर राफेल का उतरना सैन्य इतिहास में एक नए युग की शुरुआत है। जब राफेल की टुकड़ी ने भारत के एयर स्पेस में प्रवेश किया, तब उसका आईएनएस कोलकाता से संपर्क हुआ। नौसेना के इस जहाज ने राफेल की टुकड़ी से संपर्क साधा और कहा, एरो लीडर हिंद महासागर में आपका स्वागत है। Happy landing, happy hunting. एटमी हथियार ले जाने की ताकत रखने वाले ये विमान दुनिया में अकेला ऐसा फाइटर एयरक्राफ्ट है जो पचपन हजार फीट की ऊंचाई से भी दुश्मन को तबाह करने की ताकत रखता है। सबसे अहम बात यह है कि ये काबिलियत हमारे पड़ोसियों पाकिस्तान और चीन दोनों की ही सेना के पास नहीं है। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।